इस दुनिया के अंदर इंसानों के ऊपर बहुत सारे मॉन्स्टर्स ने हमला किया था, तो उन मॉन्स्टर्स को रोकने के लिए अर्थ में से पांच एलिमेंटल क्रीचर्स बाहर निकले थे जिनका नाम था द एलिमेंटल एक्सेस। इन लोगों ने यहाँ पे आके इन सारे के सारे डीमन बीस्ट को पकड़ के उन्हें मारा और उन्हें मार के उन्हें इन लोगों ने बंद करके रख दिया है। उसके बाद ये पांचों के पांचों एक्सेस अपने आप को पिलर बना के अर्थ के अंदर रुक चुके हैं। लेकिन अब समय कुछ इस तरह से आ चुका है कि ये सारे के सारे बीस्ट वापस से अनलीश हो रहे हैं और इन्हें रोकने के लिए एक एक करके ये सारे के सारे एक्सेस वापस से बाहर आ रहे हैं। तो अब अर्थ पे क्या होने वाला है चलिए देखते हैं। और इनमें से जो सबसे पावरफुल वाला एक्सेस है वो है द फायर एक्सेस, इसको आप देख सकते हो यहाँ पे। तो अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ नॉर्मली। तो एपिसोड के शुरुआत में हमें दिखाते हैं कि जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा सा गोल्डन चक्र होता है जो कि चल रहा होता है और घूम रहा होता है। उसमें से बहुत सारी एनर्जी बाहर निकल रही होती है और तभी उसके सामने एक लड़की खड़ी होती है जो कि बोलती है कि हमें यहाँ से भाग के निकलना पड़ेगा। ये ऐसा इस चीज को देख के बहुत डर रही होती है। उसके पीछे एक और लड़की होती है जो कि सेम चीज बोलती है। तभी हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारा हीरो मिस्टर जोंगली, मैं इस बंदे को जोंगली बोलूंगा क्योंकि अगर आप लोगों ने गेंशिन इंपैक्ट गेम खेला तो उसके अंदर जो जोंगली वाला कैरेक्टर है वो लिटरली इस बंदे की तरह दिखता है, सेम टू सेम कपड़े हैं दोनों के। तो जोंगली यहाँ पे इस चक्र के सामने खड़ा होता है और इस चक्र के अंदर से निकलने वाली सारी की सारी एनर्जी आसपास के पेड़ और पत्थरों में घुस के उन्हें एक्टिवेट करती है और तभी इस चक्र में से निकलता है एक डीमन बीस्ट और ये बीस्ट क्या खतरनाक दिखता है। जोंगली इसके सामने खड़ा होता है, ये बीस्ट चल चल के आता है और ये बीस्ट लिटरली बेन टेन के एक्सेलरेट की तरह दिख रहा है। I mean देखो इसे यार, क्या मिथिकल बीस्ट जैसा दिख रहा है ये। एक्सेलरेट यहाँ पे आता है हमारे जोंगली के सामने खड़ा हो गया और इसको देख के सारी की सारी गर्ल्स की हवा टाइट हो रही होती है, लेकिन जोंगली यहाँ पे खड़ा होकर बोले तुम यहाँ पे क्यों आए हो? तो ये बंदा बोलता है कि ये तो बहुत हंसने वाली बात है। उतने में जोंगली अपने हाथ में से फायर पावर निकालता है और रेडी होता है लड़ने के लिए। वो अपने फायर अटैक से निकल के इस एक्सेलरेट के ऊपर हमला करता है, लेकिन एक्सेलरेट को कुछ होता ही नहीं है। यहाँ पे इनका हैंड टू हैंड कॉम्बैट बहुत ब्यूटीफुली चल रहा होता है और इस सीन का एनिमेशन बहुत मस्त होता है। लेकिन हमारे जोंगली के मुंह से खून निकलने लगता है क्योंकि एक्सेलरेट बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। वो जोंगली को मारना स्टार्ट करता है, जोंगली उड़ के जाता है, पीछे गिरता है, दीवार पे लगता है उसे और उसका हाथ भी एकदम से टूट चुका होता है। लेकिन वो अपने आप को रिफायर करता है और अपने बॉडी में से फ्लेमिंग बर्स्ट निकालता है बाहर और वो इन सबको अपने अंदर लेके अपने हाथों को जोड़ता है और वो लिटरली एक सुपर सेन में कन्वर्ट होता है। I mean उसके बाल देखो, ये ऑरेंज हो चुके हैं भाई। फिर वो एकदम गॉड स्पीड से भाग भाग के आता है और एक्सेलरेट के ऊपर हमला करता है। यहाँ पे इनकी एपिक बैटल चलती रहती है, लेकिन उसी वक्त एक्सेलरेट यूज करता है इलेक्ट्रिक एलिमेंट और वो हमारे जोंगली के अटैक को रोकता है। फिर वो वाटर के अटैक से आगे बढ़ बढ़ के जाता है और जोंगली को रोक रहा होता है। उतने में हमें ये मालूम पड़ता है कि इस बंदे के ऊपर एक नए एक्सेस ने, मतलब आइस और क्रिस्टल वाले एक्सेस ने इसको रोक के रखा होता है। हमारा जो मिस्टर जोंगली होता है वो असल में फायर एक्सेस का बंदा होता है और ये टिकली वाला बंदा असल में आइस एक्सेस का बंदा होता है। ये यहाँ पे आके एक्सेलरेट को रोकता है। मीनवाइल यहाँ पे पीछे से और भी दो तीन लोग आते हैं। ये लोग बाकी के एक्सेस के लोग होते हैं। एक होता है अर्थ एक्सेस का बंदा, वो यहाँ पे आके कहता है कि ओए फ्लेमी बॉय, वाटर एक्सेस मेरे साथ है, तुमने अब तक वॉइड वाला शील्ड बनाया क्यों नहीं? वो वास्ट शील्ड बना के इसको बंद कर दो ना यार। फिर हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे चारों एक्सेस बैठे होते हैं। उतने में जो हमारा ये एक्सेलरेट होता है वो अपने आप को एक डॉगी में कन्वर्ट करके यहाँ से भाग के निकलने की कोशिश करता है क्योंकि वो असल में दूसरा ही एक डॉगी होता है। मीनवाइल यहाँ पे एक्सेलरेट इस क्रिस्टल को तोड़ के निकलता है और जोंगली इससे लड़ना स्टार्ट करता है, लेकिन उसी वक्त उसके पीछे से निकलता है मेटल एक्सेस और ये बंदा भाई ये लिटरली हमारे जेनोस की तरह दिख रहा है वन पंच मैन के। ये यहाँ पे आके लड़ना स्टार्ट करता है, बोलते है तुम लोगों ने यहाँ पे इसे एक एंट्रेंस दे दी है। ये लड़ता है हमारे एक्सेलरेट से और एक्सेलरेट इस वक्त डॉग फॉर्म में आके हमारे हीरोज पे हमला करना स्टार्ट करता है। फायरी बॉय के ऊपर बहुत हमला होता है, लेकिन फायरी बॉय इसके अटैक को रोक के यहाँ पे खड़ा होता है और ऐसे यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा बर्स्ट होता है। उतने में यहाँ पे ये डॉगी आता है जो कि एक्सेलरेट का डॉगी होता है। वो यहाँ पे आके इन दोनों की दोनों गर्ल्स को किडनैप करके निकलने लगता है। तभी हमारा जो ये आईसी बॉय होता है वो यहाँ पे आके बोलता है कि ओए मेरी बहन को छोड़ दे, लेकिन ये डॉगी इसके अटैक को रोकता है। वो भले ही उसका हाथ जम रहा होता है लेकिन वो इसको छोड़ता नहीं है। इतने में वो अपना इलेक्ट्रिक पावर छोड़ता है और उसी के बाद वो ये चक्र को एक्टिवेट करके उस चक्र के अंदर घुसता है और बोलता है कि अभी ये शील्ड नहीं खुलेगी। ऐसा बोल के वो उसके अंदर बैठा रहता है और ये गर्ल्स को लेकर निकल रहा होता है। उतने में हमारा बिंदी वाला बंदा एकदम तेजी से आगे निकलता है। मीनवाइल हमारा जो जोंगली होता है वो भी इन गर्ल्स को देख के बोलता है कि नहीं इन गर्ल्स को छोड़ दो, लेकिन ये डॉगी इन गर्ल्स को लेकर यहाँ से निकल लेता है अपने चक्र के अंदर। वेल इस एनिमे की शुरुआत ही इतने एपिक कॉम्बैट के साथ हुई तो मुझे बहुत उम्मीद है इस एनिमे से। वेल इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि एक छोटी बच्ची जंगल से भाग भाग के जा रही होती है एक गांव के अंदर। वो जैसी गांव में घुसती तो वहां पे वो एक दादी से मिलती है। दादी से मिलकर वो कहती है कि आज मैंने पहाड़ के ऊपर से बहुत सारे हर्ब्स लेके आई हूँ। ऐसा बोल के वो यहाँ पे मस्त पानी पीती है और इन बैग को लेके यहाँ से निकलती है। निकलते हुए वो वापस से अपने गांव में पहुंचती है। वहां पे दो तीन अंकल लोग बैठे होते हैं, वो लोग चाय पी रहे होते हैं और यहाँ वहां की बातें कर रहे होते हैं। उतने में हमारी ये लड़की यहाँ पे पहुंचती है और इस लड़की को देख के एक ये चपड़गंजू जैसा चूहे जैसा दिखने वाला अंकल कहता है कि ओए ये लड़की तो बड़ी ही क्यूट है, भले ये हमारे बड़े भाई की बेटी है लेकिन मैं इसकी शादी मेरे बेटे से करवाने वाला हूँ, तुम समझ रहे हो कि नहीं। ये सुन के सामने वाले लिखने वाले अंकल कहते हैं कि अरे भाई तुम बड़े ही गधे हो, तुम्हारी बेटे की शादी उससे नहीं होगी। मीनवाइल हमारी ये लड़की भाग भाग के जाती है एक मेडिसिन शॉप के अंदर। वहां पे मिस्टर ये बंदा अपना मेडिसिन बना रहा होता है और तभी लड़की पूछती है कि उसके फादर कहाँ पे है, तो वो कहता है कि तुम्हारे फादर अंदर वाले रूम में है। तो ये लड़की भाग भाग के जाती है उसके फादर से मिलने के लिए, लेकिन वो गलती से उसके फादर से टकराती है और एक डिब्बा फोड़ देती है जिसके अंदर होता है पर्पल वाला मिट्टी। ये मिट्टी गिरने का तो उसके फादर कहते हैं कि बेटा मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम मेरे परमिशन के बगैर यहाँ पे मत भागा करो यार, तुम्हारे भागने से देखो मेरा नुकसान हो गया। तो ये सब देख के लड़की कहती है कि सॉरी पापा मुझसे गलती हो गई, पर असल में मैं ये चाहती हूँ कि जो हमारी आंटी वहां पे बैठी रहती है दादी माँ, उनकी तबीयत बहुत खराब हो रही है, तो मैं उनके लिए एक दवाई बनवाने के लिए यहाँ पे आई थी। तो उसके डैड कहते हैं कि ठीक है वो दवा बन सकती है, लेकिन तुमने मेरा एक नुकसान किया, तुमने मेरे इस पॉट को तोड़ दिया, तो तुम जाओ ये पैसे लो और जाके सामने वाले विलेज के अंदर जाके वहां से मिस्टर ड्रंक अंकल से जाके मेरे लिए एक नया पॉट लेके आओ, क्योंकि ये बहुत एपिक पॉट है। और हाँ ध्यान देना कि उस जंगल में बहुत सारे खतरनाक खतरनाक जीव होते हैं, तो अंधेरे के पहले तुम्हें वापस आना। मतलब भाई इसके पापा के पास दिमाग बहुत अच्छा है, एक छोटी लड़की को लिटरली जंगल के अंदर छोड़ रहा है और वो भी एक बेवड़े बूढ़े आदमी के पास भेज रहा है, वो भी रात के टाइम पर। कहता है कि बेटी तुम रात के टाइम के पहले आ जाना। मतलब भाई तुझे लगता है कि वो वापस से आ पाएगी अकेले इतने बड़े जंगल में? फिर भी इसकी ये बेटी भाग भाग के जाती है इस जंगल के थ्रू और तभी हमें दिखाते हैं कि जंगल में से निकल रहे होते हैं तीन अजीब से टोपी वाले बंदे। ये लोग अपने आप में इशारों में बात कर करके बड़े बड़े चट्टानों को पार कर करके यहाँ पे आ रहे होते हैं। हमारी ये लड़की भी मस्त आराम से चल के जा रही होती है और कहती है कि अब मैं क्या करूं। तभी उसको दिखता है कि उसके सामने ये तीनों लोग आ चुके हैं और इनको देख के वो डर जाती है। वो अपने पैसे छुपाते और बोलते है कि ये लोग मेरे पास क्यों आ रहे हैं। उतने में एक बंदा यहाँ पे आके पूछता है कि बेटी क्या यहाँ आसपास कोई गांव है? और इस सीन में लड़की जो मुंह बनाती है भाई इसका लिटरली जॉलाइन गायब हो चुका होता है। उसके बाद ये लोग हमारी इस लड़की से कहते हैं कि हम लोग बहुत दूर से आए हैं और हमें एक गांव में जाना है, तो क्या तुम हमें बता सकती हो? ऐसा बोल के वो लोग इस लड़की को टच करने वाले होते हैं। तो ये अपनी जान बचाने के लिए कहते हैं कि हाँ यहाँ पे एक गाँव है जो यहाँ से थोड़ा दूर है, ऐसे कुछ भी ये अपने मुंह से फटाफट बोलती है और इन लोगों को रास्ता बता के भगा देती है और कहती है कि मैंने इन लोग से झूठ कहा और ये लोग गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं। ऐसा बोल के ये लड़की अपनी जान बचा के यहाँ से निकलती है। फिर वो यहाँ से भाग भाग के जा रही होती है और वो पहाड़ से स्लिप होकर नीचे गिरने लगती है और गोल गोल घूम के वो पहुंचती है एक पिलर के पास और वो चिल्लाती है, आ ये मेरे सर पे क्या हो गया। इस एनिमे के अंदर मुझे इनका फेशियल रिएक्शन तो बहुत पसंद आ गया भाई, क्या मस्त रिएक्शन है इसमें। और तभी वो देखती है कि वो असल में खड़ी होती है पिलर के सामने जो कि होता है स्पिरिट हिडन फॉग हिल का, और ये वाला होता है एक ब्लू कलर के गॉड का पिलर। और तभी इसके पांव के पास एक बतख आता है और वो इसके पांव को छूता है, तो ये वो बतख को पकड़ते और उठा के फेंक देती है और ये बतख उड़ भी नहीं पाता और ये गिरते गिरते अपने आप को रोकने के लिए पानी के ऊपर गिर रहा होता है। और पानी में जब लड़की देखती है तो इसे दिखता है कि वहां पे एक नागड़ा आदमी होता है जो नहा रहा होता है और उसकी बॉडी देख के ये क्या मुंह बनाती है भाई। ये एनिमे का फेशियल रिएक्शन यार बहुत ही ज्यादा मस्त है। और ये आदमी जब घूम के देखता है तो इसको भी शौक लगता है इस लड़की को देख के, और उसी वक्त ये लड़की का पैर स्लिप होता है और वो पानी में गिरने लगती है। तो हमारा मिस्टर हीरो सोचता है कि उसे किसे बचाना है। वो लड़की को देख के जंप मारता है लेकिन उसे पीछे छोड़ के जाता है और डक को बचा के निकाल लेता है। और उसके बाद ही जाता है लड़की के पास उसको बचाने के लिए, लेकिन तभी लड़की देखती है कि पानी में दो संतरे उड़ रहे होते हैं और वो देख के लड़की इस लड़के को उठा के पटक देती है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे गांव के अंदर जो टॉप टॉप लोग बैठे होते हैं, इसमें होते हैं हमारी लड़की के फादर। उन लोग के पास एक चिट्ठी आती है और उस चिट्ठी में लिखा होता है कि कुछ लोग यहाँ पे आने वाले हैं इनके ऊपर अटैक करने के लिए। और इतना ही नहीं, उसमें यह भी लिखा होता है कि जो इनका नंबर वन वाला भाई है उसका सारा का सारा रिसोर्सेस खत्म हो गया, तो उसको और रिसोर्सेस चाहिए। तो ये सुन के हमारा इस लड़की का फादर कहता है कि ओए नंबर सिक्स और नंबर सेवन तुम लोग जाओ नीचे और जाके रिसोर्सेस लेके आओ, हमें ये हमारे भाई को देना पड़ेगा। ये सुन के हमारा ये नंबर सिक्स जो कि होता है चूहे वाला बंदा, उसको ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो कहता है कि हमें ये काम क्यों करना पड़ रहा है, ऐसा बोल के वो नीचे जाता है। मीनवाइल यहाँ पे ये लड़की बात कर रही होती है मिस्टर जोंगली के साथ और वो उसको सॉरी कहती है, बोलती है कि मैं गलती से पानी में गिर गई और धन्यवाद तुमने मेरी जान बचाई। तभी उसको मालूम पड़ता है कि अभी थोड़े टाइम में रात होने वाली है, तो वो कहती है कि इतने टाइम में रात हो जाएगा तो मैं वापस से मेरे घर नहीं पहुंच पाऊंगी मिस्टर बेवड़े अंकल से वो दवा लेके। तो ये सुन के हमारा मिस्टर जोंगली कहता है कि तुम मेरे साथ चलो, मुझे रास्ता पता है। तो ये सुन के लड़की कहती है कि मैं तुम्हारे साथ क्यों जाऊं, मुझे तुम्हारे ऊपर यकीन है ही नहीं। तो वो कहता है कि देखो यार मैं तुम्हारा कुछ बिगाड़ने नहीं वाला, तुम्हें चलना है तो चलो। तो ये सुन के वो लड़की बोलती है ठीक है। फिर ये लोग ऐसे चल के जा रहे होते हैं और हमारा मिस्टर जोंगली इस लड़की को सेट कर रहा होता है ताकि वो इसके पास में से एक बदक ले ले। ये सुन के बदक को टेंशन आता है क्योंकि वो कहता है कि तुम अगर इन बदक को लेके उनको पका के खाओगी तो वो बहुत मस्त बनते हैं। तो लड़की कहती है कि ठीक है, अगर तुम मुझे मेरा मिशन कंप्लीट करवाओगे, जैसे मुझे तुम स्टोरी बताओगे यहाँ का कि ये स्पिरिट वाले लोगों का क्या स्टोरी, तो मैं शायद से बदक ले सकती हूँ। तभी हमारा हीरो मिस्टर जोंगली कहता है बहुत समय पहले यहाँ पे इस हिडन फॉग वैली में एक हिडन माउंटेन था जिसमें बहुत सारे ईवल चीजें होती थी, ड्रैगन्स होते थे, ऐसी बहुत सारी ईवल चीजें यहाँ पे आई थी जो कि सिर्फ लोगों को मार रही थी। तो उनको रोकने के लिए यहाँ पे पांच एलिमेंटल एमिसरीज आए थे और वो लोग पांच के पांच थे, मेटल के, वुड के, वाटर, फायर और अर्थ के। ये लोग यहाँ पे आए थे इन सब ईवल को रोकने के लिए। उनके बीच में फिर बहुत बड़ा युद्ध हुआ जो कि माउंटेन के ऊपर, और उन लोगों ने यहाँ के सारे के सारे बड़े बड़े जो मॉन्स्टर थे उन सबको एक वास्ट शील्ड के अंदर बंद कर दिया। और उसके बाद वो पांच के पांच एलिमेंटल गॉड्स अपने आप को एक एक एक्सेस बना के यहाँ पे एक एक पिलर बना के रुक गए बैलेंस बचाने के लिए। वेल, इसके बाद उन लोगों ने सारे बड़े मॉन्स्टर्स को तो बंद कर दिया, लेकिन जो छोटे मॉन्स्टर्स थे वो सब अभी भी यहाँ पे ही घूम रहे हैं। और उसमें से सबसे बेस्ट वाला जो हमारा हीरो था वो था फायर एक्सेस पिलर, क्योंकि वो बंदे की जो भाई हैंडसम था, स्ट्रॉन्ग था और बहुत सारी चीजें थी उसके पास। ये सब बोल के हमारा हीरो खुद का नाक बड़ा करता है पिनोकियो की तरह। फिर ऐसी बात करते करते लोग पहुंच जाते हैं मिस्टर ड्रंकेड बुढ़ऊ के घर पे। जैसी वहां पे अंदर लोग घुसते वैसी हमारी इस छोटी लड़की को लिकर की बास आती है और वो कहती है कि यहाँ पे कितना लिकर है। तभी वो देखती है कि यहाँ पे बहुत सारे अजीब अजीब स्टाइल के पॉट होते हैं। मीनवाइल हमारा जोंगली अंदर जाके बुढ़ऊ अंकल को लेके आता है बाहर और कहता है कि आपके लिए एक कस्टमर आई हो आई हुई है। तो ये बंदा जब कस्टमर को देखता है तो बोलते है ओए होए ये लड़की तो बहुत सुंदर है, क्या ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड है? तो ये लड़की कहती है कि नहीं नहीं मैं इसकी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ, मैं आपके लिए पैसा लेके आई हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप इस पैसे को लेके मुझे मेरा स्पेशल पॉट दे दो जो मेरे फादर यूज करते हैं। तो ये बंदा बोलता है ओए जोंगली जा अंदर से पॉट लेके आ। तो अंदर से पॉट लेके आता है। मीनवाइल ये बंदी बोलती है यहाँ के जो इतने सारे अच्छे अच्छे पॉट्स बने हुए हैं ये क्या आपने बनाए? तो ये बंदा कहता है कि नहीं नहीं ये सब मैंने नहीं बनाया, ये सब वो बदक वाले बंदे ने बनाए हैं, उसका क्राफ्टमैन स्किल मुझसे बहुत अच्छा है। ऐसा बोल के ये बुढ़ऊ अंकल यहाँ पे मस्त दारू पी रहे होते हैं और मीनवाइल हमारी ये लड़की यहाँ के सारे के सारे पॉट्स देख रही होती है। उसके बाद जोंगली बोलते हैं कि मेरे पास तुम्हारा स्पेशल वाला पॉट है, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें नीचे छोड़ देता हूँ वरना तुम्हें यहाँ पे मैं छोड़ दूंगा और रात हो जाएगी। फिर ये लोग रास्ते में जा रहे होते हैं, चलते चलते तभी जोंगली बोलते हैं तो क्या तुम मेरा बदक खरीद रही हो? तो ये बोलती है मैं बदक नहीं खरीदूंगी। तो ये सुन के जोंगली बोलता है कि अगर तुम बदक नहीं खरीदी हो तो मैं तुम्हें नीचे नहीं लेके जा रहा हूँ। मीनवाइल यहाँ पे ये अंकल लोग लेके आते हैं वो नीचे में से बहुत सारे रिसोर्सेस। तभी इनको सुनाई दे देता है कि इनके विलेज के ऊपर अटैक हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये लोग स्टार्ट करते हैं ये घंटा बजाना। और जब ये लोग नीचे देखते तो इनको दिखता है कि यहाँ पे वही तीन टोपी वाले बंदे आए होते हैं और इन लोगों ने यहाँ के रॉक ब्रदर्स को मार दिया होता है, जो देख के गार्ड्स एकदम टेंशन में आते हैं। और इसमें से एक गार्ड अभी भी नीचे मर रहा होता है, तो उसके लिए गेट खोलने की जगह ये लोग गेट बंद रखते हैं, क्योंकि इनको पता रहता है कि अगर इनने गेट खोला तो ये गुंडे लोग अंदर घुस जाएंगे। उतने में मिस्टर चूहे वाले अंकल यहाँ पे आते हैं और वो अपने स्वॉर्ड्स वाले स्किल से क्या लड़ते हैं इस बंदे से, भाई वो टो टू टो लड़ रहे होते हैं इस बंदे से। लेकिन ये बंदा एक लात मार के उनके गले पे एक तलवार से हमला करता है और उनको दूर फेंकता है। इस वजह से मिस्टर चूहे वाले बंदे की भी हालत खराब होती है। फिर आता है नंबर फाइव वाला बंदा। ये बंदा यहाँ पे आता है एक स्पीयर लेके और वो लड़ने के लिए रेडी होता है। तभी हमें दिखाते हैं कि हमारी क्यूट गर्ल और तो और मिस्टर जोंगली यहाँ पे पहुंचते हैं और वो देखते हैं कि यहाँ पे फाइट हो रहा है। ये देख के हमारी क्यूट गर्ल भागती है इन लोग का मदद करने के लिए। वो कहती है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मेरे गांव में ऐसे हमला नहीं हो सकता। लेकिन तभी ही जोंगली उसका हाथ पकड़ कहता है कि तुम यहाँ से नहीं जा सकती हो, एक भी स्टेप आगे मत लेना। ये सुन के हमारी क्यूट गर्ल बोलती है कि नहीं नहीं मुझे जाने दो, प्लीज प्लीज मुझे जाने दो। तो जोंगली गुस्से में उससे कहता है मैंने कहा ना कि तुम्हें एक भी स्टेप आगे नहीं लेना है, अब ये चीज तुम्हारे बस की बात नहीं है। ये सुन के क्यूट गर्ल बोलती है कि ठीक है, ऐसा बोल के यहाँ पे शांति से खड़ी होकर हर एक चीज देख रही होती है। मीनवाइल मिस्टर स्पीयर वाले अंकल इस टोपी वाले बंदे से क्या लड़ रहे होते हैं भाई, वो लिटरली इसको हरा रहे होते हैं। यहाँ पे क्या फ्लूइड एनिमेशन होता है, वो इसके हर अटैक को रोक रहे होते हैं और इस बंदे को पीछे फेंक रहे होते हैं। फिर वो अपने स्पीयर से इसको मारते हैं और उसके अंदर एलिमेंटल एनर्जी लेकर आते हैं। तभी हमें ये मालूम पड़ता है कि जो एनिमी के बंदे हैं उनका खून असल में ब्लू कलर का है। तो इतना तो कंफर्म है कि ये लोग इंसान तो नहीं है। और तभी यहाँ पे एक दूसरा टोपी वाला बंदा आता है। फिर दोनों लोग मिलकर हमारे मिस्टर स्पीयर बॉय के ऊपर हमला करना स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्पीयर बॉय इनके अटैक को रोकता है, पर ये दोनों के दोनों एक साथ इसके ऊपर कंबाइन अटैक करते हैं और इसके बॉडी का खून निकालना स्टार्ट करते हैं, जो देख के हमारा चूहे वाला बंदा भी टेंशन में आता है। और उसके बाद ये बंदे लोग इसके ऊपर एक कंबाइन अटैक मार के इसे खत्म करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन हमारा स्पीयर बॉय इसके अटैक को भी रोकता है और वो इनके अटैक को रोक रहा होता है। तभी ये सब देख के मिस्टर धनुष वाला बंदा अपने गिटार को तोड़ता है और उसमें से एक धनुष बना के गोली मारना स्टार्ट करता है इन लोग को। और वो जो मारता है भाई इनको लिटरली इन सब बंदों को हरा रहा होता है। लेकिन तभी एक बंदा घूम के एक अटैक को डिफ्लेक्ट करके मिस्टर धनुष वाले अंकल का हाथ तोड़ देता है और उसके बाद यहाँ पे हर जगह आग लग चुकी होती है। तभी यहाँ पे ये एनिमी वाला बंदा भाग भाग के आता है मिस्टर स्पीयर बॉय के ऊपर अपना फाइनल ब्लो मारने के लिए, लेकिन उसी वक्त इसको रोकता है हमारा जोंगली। जोंगली यहाँ पे आके बोलता है बस हो गया। और फिर जो एनिमेशन होता है, जोंगली इस बंदे को पकड़ता है और उसको पकड़ के अगले ही अटैक में उसका मुंडी तोड़ देता है और उसके मुंह के अंदर से ब्लू कलर का खून निकलता है। फिर वो तीसरे बंदे को पकड़ता है और उसके मुंडी को फाड़ता है, तो उसके मुंडी में से हमें यह मालूम पड़ता है कि वो असल में एक चिड़िया होता है, ब्लू वाला चिड़िया। और फिर जोंगली अपने फायर मोड को बाहर लेकर आता है और फायर बर्स्ट मारता है। क्या अटैक होता है भाई, ये चिड़िया मर रही होती है इसमें तड़प तड़प के। ये देख के सबको शौक लगता है, सब लोग बोलते हैं ये बंदा असल में फायर एक्सेस वाला बंदा है। हर एक इंसान यहाँ पे शौक में होता है। उसी वक्त ये बदक चल के आती है और बोलती है तुमने तुम्हारा वादा तोड़ दिया है ना फायर एक्सेस। और फायर एक्सेस बोलता है कि मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता, मैं ये बंदे से लड़ने वाला हूँ। तभी ये तीसरा टोपी वाला बंदा अपनी टोपी निकाल के रेडी होता है हमारे फायर एक्सेस से लड़ने के लिए। बाय the way, अगर वीडियो मजा आ रहा है तो सब्सक्राइब कर लो यार। हम लोगों का गोल है कि अभी हमें तीन लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचना है। और एक चीज, अगर आप लोग को डीमन स्लेयर एनिमे पसंद है तो मैंने उसके जो नया मूवी है हाशिरा ट्रेनिंग आर्क, वो मूवी मैं थिएटर में देख के आ गया हूँ। तो उसके ऊपर मैंने एक रिव्यू वीडियो बनाया जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो फटाक से जाओ और वो वीडियो को देख लो ताकि आप लोग को मालूम पड़े कि आने वाले सीजन फोर में क्या क्या होने वाला है बगैर किसी स्पॉइलर के। हाँ, मैंने कुछ स्पॉइल नहीं किया है, लेकिन हाँ आप लोग को बहुत हाइप मिलेगा ये मूवी का रिव्यू देख के। तो फटाक से जाओ, लिंक क्लिक करो डिस्क्रिप्शन का और जाके ये मूवी का रिव्यू देख लो मेरे सीक्रेट चैनल पे। तो अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि कुछ बच्चे गांव के अंदर भाग के जाते हैं और एक झोपड़ी के पास से जाके वहां पे सबका सब प्लेट में जितना भी खाना होता है वो सब खा खा के वहां से भाग रहे होते हैं। उतने में वो झोपड़ी के अंदर से एक बच्चा बाहर आता है और वो उनको मार मार के वहां से भगाता है। और इसी बीच में वो बच्चे यहाँ से भागते तो हैं लेकिन बहुत सारा खाना उसका चोरी करके निकल लेते हैं। तो ये बच्चा थोड़ा गुस्सा होता है, लेकिन कुछ टाइम बाद इसका भाई वहां पे आता है और ये अपने बड़े भाई को देख के बहुत खुश होता है। कहता है कि भाई तुम पूरे एक साल के बाद घर आए हो, मैं तुम्हें देख के कितना खुश हुआ हूँ। और ये अपने भाई को मस्त हग करता है। ये सीन बहुत ही ज्यादा होलसम होता है। यहाँ पे दोनों के दोनों भाई एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से बातें कर रहे होते हैं। उतने में छोटा भाई बोलता है देखो आपके एब्सेंस में मैंने इस घर का बहुत अच्छे से ध्यान दिया है। ये सब देख के दोनों के दोनों भाई मस्त खुश होते हैं। फिर वो बड़ा भाई वहां से निकलता है, आगे जाता है और अपने छोटे भाई को बोलता है मैं देखो तुम्हारे लिए लाल वाला फ्रूट लेके आया हूँ, इसको तुम आराम से खाओ, इसका नाम है द मंक फ्रूट. ये खा के हमारा छोटा भाई कहता है कि अह, इसका टेस्ट कितना खराब है और इसके चेहरे का एक्सप्रेशन जो चेंज होता है भाई ये बहुत मस्त होता है। ये देख के बड़ा भाई हंसता है और बोलता है कि देखो मुझे अच्छा वाला फ्रूट मिला है। लेकिन उतने में छोटा भाई उसके मुंह में वो फ्रूट फेंक के मारता है और इसको वो फ्रूट मुंह में अटक जाता है। इतने में उसके जेब में से एक डिब्बी बाहर निकलती है जो कि होता है असल में एक लिप पे लगाने वाला ऑइंटमेंट, जो कि ये बंदा अपनी गर्लफ्रेंड के ला, लाया होता है। तो ये देख के छोटा भाई बोलता है कि ओह तुम ये सिस्टर सू के लिए लाए हो है ना, है ना। तो ये देख के वो बड़ा भाई बोलता है कि हाँ बात तो वैसी है। उतने में इनको एक खतरनाक आवाज आती है। तो ये देख के बड़ा भाई कहता है रुको मैं देख के आता हूँ कि कहाँ पे क्या हो रहा है। तो ये लोग भाग भाग के जाते हैं तो इनको वही दिखता है कि यहाँ पे इनके गांव में अटैक हो रहा होता है। यहाँ पे नंबर थ्री वाले अंकल नंबर फाइव वाले अंकल को पकड़े कहते हैं कि तुम टेंशन मत लो, हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं। उतने में यहाँ पे सारे के सारे बॉडीगार्ड्स टेंशन में होते हैं। तो हमारे अंकल थ्री कहते हैं कि तुम लोग फटाक से जाओ गेट खोल के और हमारे सारे के सारे आदमियों को अंदर लेके आओ। तब तक मिस्टर जोंगली इस बंदे से लड़ रहा है। फिर ये सारे के सारे आदमी बाहर जाते हैं और एक एक करके सबको लेके आते हैं। यहाँ तक कि हमारी ये छोटी लड़की भी नंबर फाइव वाले अंकल को लेके अंदर जा रही होती है। उतने में जोंगली यहाँ पे गुस्से में खड़ा होता है और वो रेडी होता है उसके फाइट के लिए। पर इसी मौके का फायदा उठा के ये जो हमारा एनिमी होता है वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म करता है एकदम से एक पिकॉक के अंदर और ये ट्रांसफॉर्मेशन का सीक्वेंस बहुत अमेजिंग होता है।
वो इतना ब्यूटीफुल पिकॉक में कन्वर्ट होता है कि मैं आपको क्या बताऊं। ये सब देख के हमारा जो मिस्टर बदक होता है वो बोलता है कि ओए जोंगली ये तू मेरे हाथ में छोड़ दे, ऐसा बोल के वो भाग के जाता है मिस्टर पिकॉक के ऊपर हमला करने के लिए। लेकिन मिस्टर पिकॉक इस बदक को एक फटका मार के दूर फेंक देता है। ये देख के मिस्टर जोंगली अपने अग्नि फॉर्म में आता है और वो फायर अटैक मारना स्टार्ट करता है। फिर इनके बीच में जो हैंड टू हैंड कॉम्बैट होता है भाई ये कितना सेटिस्फाइंग होता है। ये एनिमे का एनिमेशन मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया है भाई, कितना क्लीन और फ्लूइड है। मीनवाइल यहाँ पे पानी के अंदर हमारा हीरो अपना अग्नि वाला अटैक मार के रेडी होता है इस पिकॉक से लड़ने के लिए। पिकॉक और हमारे हीरो के बीच में वापस से फाइट होती है, हैंड टू हैंड कॉम्बैट, जो पानी के अंदर होता है, आसमान में होता है और जो यहाँ पे अटैक्स चल रहे होते हैं। मिस्टर पिकॉक अपने दोनों के दोनों पंख को स्वॉर्ड बना के हमारे हीरो पे हमला करता है, हमारा हीरो उसको पकड़ता है। फिर ये लोग पानी के बीच में वापस से अटैक करते हैं और मिस्टर पिकॉक हमारे हीरो को पत्थर पे फेंक के उसमें मल्टीपल अटैक्स मार रहा होता है। हमारा हीरो अपना फायर मोड यूज करके पिकॉक को दूर फेंकता है और पिकॉक चलते हुए हवा में उड़ के पानी में गिरता है। फिर उसी चीज का फायदा उठा के हमारा हीरो अपने आसपास एक फायर का बॉल बना के भाग भाग के चाहता है मिस्टर पिकॉक पे हमला करने के लिए। और यहाँ पे वापस ये लोग हवा में एक दूसरे को मुक्के मुक्का मार रहे होते हैं, एक दूसरे के ऊपर एयर अटैक कर रहे होते हैं। हमारा हीरो पिकॉक को उठा के पटकने के लिए आगे लेकर चाहता है, वो उस पर हजारों मुक्के मारता है। फिर वो पिकॉक को धरता है और उसके बाद वो पा, पानी के ऊपर खड़ा होकर अपना फायर अटैक से गॉड स्पीड लेकर आता है और पिकॉक पे अटैक करता है। और ये सीन में जब वो चिल्लाता है भाई क्या एनिमेशन होता है, वो लिटरली एक कामे हामे हा मारता है इसके ऊपर। भाई ये इतना पावरफुल होता है कि यहाँ के आसपास का दीवार भी टूट चुका होता है। मीनवाइल गांव के अंदर लोग देख रहे होते हैं कि भाई सब लोग यहाँ पे वापस से आ चुके हैं। ये लोग यहाँ पे बैठ के बोलते हैं कि एक दूसरे को हील करो और तुम लोग फटाफट ध्यान दो जो भी लोग वुंडेड है उन लोग का। इतने में जो हमारा बड़ा भाई होता है वो यहाँ पे भाग के आता है और अपने जेब में से सब पत्ती वत्ती निकाल के इन लोग को हील करना स्टार्ट करता है। उतने में जो हमारे मिस्टर चीफ होते हैं, मतलब नंबर थ्री वाला भाई, वो कहते हैं तुम लोग टेंशन मत लो, बाहर डीमन लोग आ चुके हैं और उनसे लड़ रहे हैं फायर एक्सेस वाला बंदा, तो तुम लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हम लोग की जान बच जाएगी, तुम लोग टेंशन मत लो। लेकिन उतने में नंबर थ्री वाले अंकल के पीछे आता है ये पिकॉक वाला मॉन्स्टर और उसको देख के सब लोग टेंशन में आते हैं। यहाँ तक कि हमारे मिस्टर चूहे वाले अंकल भी एकदम खौफ में होते हैं और ये पिकॉक मॉन्स्टर एकदम गुस्से में होता है और वो नंबर थ्री वाले अंकल के गले को पकड़ता है और बोलता है आह तुम क्या बोल रहे थे, मुझे तुम्हारे अंदर से वो वाली खुशबू आ रही है, बताओ वो कहाँ पे है, चुपचाप तुम उन्हें मेरे हवाले कर दो और मैं यहाँ से निकल जाऊंगा, समझे कि नहीं तुम। तो ये सब सुन के नंबर थ्री वाले अंकल कहते हैं कि अरे तुम मुझसे क्या बात कर रहे हो, मुझे तो पता ही नहीं कि तुम क्या बोल रहे हो। तो ये पिकॉक बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, तुम्हें सब पता है, चुपचाप तुम उसे मेरे हवाले कर दो। बट इसी मौके का फायदा उठा के हमारा मिस्टर फायरी बॉय यहाँ पे आता है जोंगली और वो एक फ्लाइंग किक मारता है इस चिड़िया को और उसके ऊपर जो अटैक करके उसको दबाता है जमीन पर और उसका मुंह भी दबा रहा होता है। लेकिन उतने में चिड़िया अपने मुंह से एक लेजर बीम मारता है और वो हमारे मिस्टर चूहे वाले अंकल पे हमला करता है। बट हमारा हीरो यहाँ पे आके वो लेजर बीम अपने पीठ पे खाता है। उसके बाद ये पंछी उस मौके का फायदा उठा के हमारे हीरो के ऊपर और अटैक करता है। हमारे हीरो का एक हाथ और एक पैर ऑलमोस्ट पैरालाइज हो चुका होता है। फिर ये चिड़िया कहती है कि आ, तुम अपनी जान की बाजी इन गधों के लिए लगा रहे हो, तुम्हें पता भी नहीं कि ये लोग कौन है और इन्होंने क्या गलत गलत काम किया है। ये सब सुन के हमारा हीरो कहता है मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे इनकी जान बचानी। उतने में ये चिड़िया अपने पावर को एक्टिवेट करती है और अपने पंखों को बाहर निकाल के सब लोग को हिप्नोटाइज करना स्टार्ट करती है। उसी चीज में हमारे जोंगली कहता है प्लीज तुम लोग तुम्हारी आंखें बंद करो, लेकिन ये सब गधे लोग अपनी आंखें नहीं बंद करते और बोलते हैं वाह ये कितनी सुंदर चिड़िया है। और इसी बीच में ये सब लोग ट्रांसफॉर्म होने लगते हैं एक एक मॉन्स्टर में। इन सबकी बॉडी मॉन्स्टर फाई हो रही होती है, लेकिन कुछ कुछ लोग बच गए होते हैं। तभी ये चिड़िया कहती है कि देखा तुमने, ये जो भी लोग हैं ये लोग स्पेशल है क्योंकि इन लोगों ने हमारे मॉन्स्टर्स के सेल को कंज्यूम किया है और वो कैसे किया ये तो तुम समझ ही सकते हो। यहाँ तक कि हमारे मिस्टर चूहे वाले अंकल भी एक मॉन्स्टर में कन्वर्ट होते हैं। उसके बाद ये चिड़िया इन सब के सब लोगों के पास जाता है और उनके बॉडी में से एनर्जी को अपने अंदर कंज्यूम करता है और जैसी ऐसा करता है वैसे ही सारे के सारे लोग वहां पे खत्म होकर हड्डियां बनके गिर जाते हैं। और ये मॉन्स्टर के अंदर जो एनर्जी आ रही होती है ये सब देख के हमारे नंबर थ्री वाले अंकल भी एकदम से टेंशन में आते हैं और तभी बाकी लोग की बॉडी लिटरली मिट्टी बन चुकी होती है। और ये मॉन्स्टर फिर अपना ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट करता है। ये लिटरली एक व्हाइट कलर के बीस्ट में कन्वर्ट होता है और उसके बाद जो इसका एक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन आता है ये कन्वर्ट होता है एकदम डीमन गॉड में। भाई क्या बैड एस दिखता है ये। इसको देख के बाकी लोग टेंशन में आते हैं। लोग यहाँ से डर डर के भाग रहे होते हैं, लेकिन ये दादी माँ पता नहीं क्या कर रही होती है। यहाँ पे खड़ी होकर वो इन सबको देख के बोलती है, ओह ये तो बदला लेने के लिए यहाँ पे आया है, कोई तो हमें बचाओ, please please help me friend please. ऐसा करके दादी माँ यहाँ पे बैठी होती है। उतने में ये डीमन गॉड यहाँ पे आता है और दादी माँ के टकले पे हाथ रख के कहता है, ओए बुढ़िया तेरा समय खत्म हो गया। ऐसा बोल के वो उसके अंदर से भी एनर्जी खींच के उसे मारना स्टार्ट करता है। तो दादी कहती है कि प्लीज हमें माफ कर दो, वो चीज जो तुम्हें चाहिए वो वहां पे है। इतने में हमारा हीरो यहाँ पे बैठ के अपने हाथ को ठीक कर रहा था क्योंकि उसका हाथ और पैर इसने तोड़ दिया होता है। जैसे वो अपने हाथ को ठीक करता है वैसे वो अपने आप को अपने फ्लेम मोड में लेके आता है और एक आधा मास्क पहनता है क्योंकि इसका पुराना वाला मास्क के साथ क्या हुआ किसी को कुछ नहीं पता। और ये आता है अपने the ultra legendary fire pillar के फॉर्म में। और अब भाई ये बंदा भी गुस्से में ये अपने गॉड स्पीड में भागता है उस डीमन का पीछा करते हुए। मीनवाइल यहाँ पे ये छोटी बच्ची जाती है और दादी को पूछे, दादी क्या हुआ, सब कुछ ठीक है? तभी दादी कहती कि नहीं बेटी मैं अब नहीं जी सकती। मीनवाइल यहाँ पे मिस्टर चूहे वाले अंकल मॉन्स्टर में कन्वर्ट होकर अपने ही बेटे के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं। वो कहते हैं प्लीज बेटा तुम यहाँ से भागो, लेकिन उनका बेटा इतना गधा होता है कि वो भागता ही नहीं है, वो अपने पापा के पास जा रहा होता है। तो इसी बीच में ये अंकल भागते हैं और भाग भाग के यहाँ पे आसपास के लोगों को मारना स्टार्ट करते हैं अपने नाखूनों से। लिटरली चूहा है ये बंदा। फिर ये भाग के जाता है अपने बेटे के ऊपर हमला करने के लिए, बट उसी वक्त हमारा बड़ा भाई यहाँ पे आता है और ये छोटू को पकड़ के यहाँ से भागता रहता है। तो ये चूहे वाला बंदा उसके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। वो लिटरली हमारे बड़े भाई को भोग देता है, यहाँ तक कि वो अपने खुद के बेटे के भी पैर में भी मारता है और वो रोने लगता है, बोलता है नहीं मेरा बेटा प्लीज प्लीज प्लीज। ये सब देख के छोटा भाई यहाँ पे आता है अपने बड़े भाई को बचाने के लिए। वो उसके भाई को दर्द में देखता है और कहता है कि नहीं मेरे, मुझे मेरे भाई को बचाना पड़ेगा। ऐसा बोल के वो एक टूटा हुआ लकड़े का टुकड़ा उठाता है और भागता है अपने भाई को बचाने के लिए। और जाके जैसे अटैक करता है वो मिस्टर चूहे वाले अंकल पे, चूहे वाले अंकल घूम के ही इस छोटे भाई को मार देते हैं और ये देख के बड़ा भाई रोने लगता है। ये सीन एक्चुअली बहुत पेनफुल था यार। और इसी के साथ साथ चूहे वाले अंकल गलती से अपने खुद के बेटे को भी यहाँ पे मार देते हैं। फिर इसके साथ साथ सिर्फ बड़ा भाई बचता है और छोटा बेटा और तो और छोटा भाई दोनों के दोनों मर चुके होते हैं। और वो मरते हुए कहता है कि प्लीज, चूहे वाले अंकल कहते हैं कि प्लीज मुझे मार दो। तो इसी मौके का फायदा उठा के हमारा बड़ा भाई टूटे हुए लकड़ी को लेता है और चूहे वाले अंकल को भोग के वहां पे खत्म कर देता है। लेकिन खत्म होते हुए अंकल यहाँ पे रोते हैं अपने भाई को देख के, यहाँ तक कि हमारा बड़ा भाई भी अपने छोटे भाई को देख के रो रहा होता है। और छोटा भाई कहता है भाई प्लीज तुम मुझे वो एक फ्रूट वापस से खिला सकते हो। तो जैसे वो बड़ा भाई उसको फ्रूट खिलाता है तो छोटा भाई कहता है वाह ये कितना टेस्टी है, ऐसा कह के वो अपनी जान वहां पे छोड़ देता है। और ये सीन में मुझे बहुत दर्द होता है। तो क्या आप लोग कमेंट में लिख सकते हो रेस्ट इन पीस छोटे भाई। मीनवाइल बड़ा भाई यहाँ पे फूट फूट के रोता है, लेकिन उसी बीच में हमारा हीरो यहाँ पे डीमन गॉड पे हमला करता है और उसको मारना स्टार्ट करता है। डीमन गॉड हमारे हीरो के अटैक्स को आराम से खा के उसके ऊपर काउंटर अटैक कर रहा होता है। फिर डीमन गॉड अपने पंख निकाल के हमारे हीरो पे हमला करता है और जो यहाँ पे एनिमेशन और फाइट सीक्वेंस होता है आप लोग देखिए लिटरली डीमन गॉड दीवार के ऊपर भाग रहा है एकदम गॉड स्पीड से, और हमारा हीरो भी उसका पीछा करेगा। लोग बीच हवा में जो फाइट करते हैं, डीमन गॉड उसके ऊपर लेजर अटैक मारता है। फिर डीमन गॉड अपने हाथ को बाहर निकाल के हमारे हीरो को अपने पास खींच के उसको तोड़ रहा होता है। लिटरली हमारा हीरो यहाँ पे मार खा रहा होता है। डीमन गॉड भी एकदम गुस्से में आके एक ऐसा मुक्का मारता है पूरी की पूरी एरिया डिस्ट्रॉय हो जाती है, उसके अंदर से लाइटनिंग के अटैक निकलते हैं। और डीमन गॉड बोलता है कि आह, ये बॉडी का मुझे अब तक हैबिट हुआ नहीं है, ऐसा बोल के वो आगे निकलता है क्योंकि उसको लगता है कि उसने शायद से हमारे हीरो को मार दिया। लेकिन हमारा हीरो अपने फायर बीस्ट के फॉर्म में आता है और वो खड़ा होता है और इस सीन में भाई जो खतरनाक दिख रहा होता है वो अपने मास्क को देखता है और उसका मास्क भी यहाँ पे टूट के गिर जाता है और वो अपने फुल फायर गॉड मोड में आता है। वो भाग के अटैक करता है और वो डीमन गॉड पे जो हमला करता है भाई फायर वाले डीमन गॉड ये सब अटैक खा खा के टूट रहा होता है। हमारा फायर बॉय लिटरली पत्थरों के ऊपर चल चल के आगे आता है और डीमन गॉड पे हमला करता है। डीमन गॉड ये पत्थर को तोड़ के गुस्से में आता है। भाई ये क्या एनिमेशन सीक्वेंस, भाई मुझे इतना मजा आ रहा है। डीमन गॉड लिटरली मुक्का मार के हमारे हीरो के ऊपर हमला करता है। हमारा हीरो उसको डॉज करता है, डीमन गॉड अपने पंखों से उसके ऊपर हमला करता है। हमारा हीरो उसको भी डॉज करता है और उसके बाद डीमन गॉड अपने पंख से एक स्वॉर्ड बना के उसके ऊपर से हमारे हीरो पे अटैक करता है। हमारा हीरो नीचे से एक फ्लेम का शील्ड बना के इसके अटैक को रोक रहा होता है। डीमन गॉड अपने फुल फोर्स में आता है और वो अटैक करता रहता है। हमारा हीरो भी इसको रोकता है। हमारे हीरो के बॉडी को ये वाला तलवार भोंक रहा होता है, लेकिन हमारा हीरो यहाँ पे अपने फुल एनर्जी को बाहर निकाल के इसके अटैक को रोकता है और उसको ब्लास्ट करके डीमन गॉड के दिल पे मुक्का मार के उसे खत्म करता है। और जो वो उसके ऊपर बाद उसके ऊपर मारता है गम गम नो गैटलिंग, लिटरली वो डीमन गॉड को डिस्ट्रॉय करता है। डीमन गॉड की पूरे बॉडी में से उसका ब्लू कलर का खून निकल रहा होता है और फिर वो जमीन पे गिर के अपने चिड़िया वाले फॉर्म में वापस से आता है और व्हाइट कलर का हो जाता है। तभी वो कहता है कि आह, लगता है मैं हार चुका हूँ, तुम पांचों के सामने मैं कुछ नहीं हूँ और तुम तो सिर्फ उसमें से एक ही हो। लेकिन इसी बीच में डीमन गॉड का जो एक पंख होता है वो बाहर निकलता है और वो एक पर्पल कलर के क्रोसिन की गोली को लेके वहां से निकल लेता है चिड़िया बन के। तभी ये चिड़िया कहता है कि आह, तुम्हें असली सच्चाई मालूम पड़ेगी जब तुम वो पीछे वाले बेसमेंट में जाओगे। तो हमारा हीरो बोलता है ठीक है मैं वो बेसमेंट में जाता हूँ, लेकिन उतने में यहाँ पे नंबर थ्री वाले अंकल आते हैं और कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, तुम वहां पे नहीं जा सकते, वहां पे हमारा सीक्रेट है और हम ये सीक्रेट बाहर नहीं आने देंगे। I mean bro, इस बंदे ने तेरे पूरे गांव की जान बचाई है और तू इसी से असली सच्चाई छुपा रहा है, तुझे क्या करना है भाई? लिटरली उसे जाने दे और उसका काम करने दे यार। फिर हमारा हीरो भाग भाग के अंदर जाता है और जब अंकल उसका पीछा करते हैं तो उनके जेब से उनकी पोटली गिर जाती है और उसमें से निकलता है बहुत सारा क्रोसिन के सिक्के। इसके बाद हमारा हीरो जैसे ही अंदर पहुंचा तो वो देखता है कि अंदर एक मिथिकल बीस्ट होता है जिसको इन लोगों ने बांध के रखा होता है और उसके स्केल्स को तोड़ तोड़ के उसके ब्लड को बाहर निकाल रहे होते हैं और ये मिथिकल बीस्ट रो रहा होता है। ये देख के हमारे हीरो को जो गुस्सा आता है वो एकदम गुस्से में बोलता है कि तुम सब लोग बेकार हो, ऐसा बोल के वो बाहर आता है इस मिथिकल बीस्ट को अपने गोद में लेके और उसको ये ले, लेके यहाँ से चुपचाप निकल रहा होता है। अंकल उसको पकड़ रहे होते हैं तो हमारा हीरो लिटरली उनके ऊपर एक फ्लेम छोड़ता है और गुस्से में उनको देखता है। ये देख के अंकल की हवा टाइट होती है और हमारा हीरो यहाँ से निकलता है इस मिथिकल बीस्ट को लेके। तभी निकलते हुए हमारा चिड़िया कहता है देखा तुमने, ये सारे के सारे इंसान यहाँ पे खराब है, इन लोगों ने हमारे मिथिकल बीस्ट के अंदर से उसका ब्लड निकाल के उसका जूस बना के क्रोसिन की गोली बना के एक दूसरे को खिलाया ताकि ये लोग जिंदा रह सके। इस वजह से ये लोग मेरे मैजिकल स्पेल की वजह से मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो गए, ये लोग बिल्कुल भी अच्छे नहीं है और तुमने इन लोग की मदद करने के लिए मुझे मार दिया। इसी बीच में हमारा हीरो यहाँ से निकल रहा होता है और तभी ये क्यूट गर्ल उससे कहते हैं प्लीज रुक जाओ। तो दो सेकंड के लिए यहाँ पे रुकता है, लेकिन उसका ये लड़की कुछ बोलती नहीं, मतलब बहन तो तूने हमारे हीरो को रुकाया क्यों, कम से कम कुछ बोल तो देती उसको, तो शायद से उसका रुकने का कुछ फायदा भी होता। फिर इसके अगले सीन में हमें ये लोग एक बैक स्टोरी दिखाते हैं जहां पे हमें ये मालूम पड़ता है कि कुछ साल पहले इनके गांव में एक प्लेग हुआ था जिसके वजह से बहुत सारे लोगों की जान जा रही थी। तो यहाँ पे उस प्लेग से बचने के लिए यहाँ के लोग गांव से बाहर निकले ढूंढने के लिए कोई ना कोई रास्ता। तभी इनको दिखा ये मिथिकल बीस्ट। तो इन लोगों ने इस मिथिकल बीस्ट को पकड़ा और इसको पकड़ के इसके बॉडी के अंदर से इसका ब्लड निकाल के इन लोगों ने क्रोसिन की गोली में कन्वर्ट करके अपने गांव में सबको दिया और सब लोग ठीक हो गए। वेल, इसी के साथ साथ ये फ्लैशबैक खत्म होता है और हमें दिखाते हैं हमारी क्यूट गर्ल अपने रूम में बैठी होती है और उसके डैड अपने नींद से उठते हैं। तो उसके डैड उससे थोड़ा पानी मांगते हैं, तो क्यूट गर्ल उनको पानी देती है और वहां पे बैठ जाती है उनके बगल में। तभी वो उनको बताती है कि नंबर सिक्स वाले अंकल जो थे, मतलब मिस्टर चूहे वाले अंकल, वो खत्म हो चुके हैं और बाकी सब लोग ठीक है। मीनवाइल गांव में यहाँ पे लोग धीरे धीरे करके अपने गांव की चीजों को ठीक कर रहे होते हैं और तभी यहाँ पे कुछ गार्ड्स आते हैं इस चिड़िया के बॉडी के पास और कहते हैं कि हम इस बॉडी का करें क्या, हम इसे खत्म भी नहीं कर सकते। और ये लोग सोचते हैं कि इन्हें कैसे इस बॉडी को ठिकाने लगाना है, लेकिन उतने में यहाँ पे आता है नंबर टू वाला बंदा। ये यहाँ पे आके इस बंदे की बॉडी को पकड़ता है, चिड़िया की बॉडी को, और उसके अंदर अपना एनर्जी मार के इसकी बॉडी को एब्जॉर्ब करता है और बोलता है कि ओह ये काम हो गया, मेरा तीसरा भाई कहाँ पे है। तो सब लोग कहते हैं कि सर आपका तीसरा भाई असल में पैलेस के अंदर है। और फिर ये सुन के ये बंदा अंदर निकलता है। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारा बड़ा भाई बैठा होता है अपने छोटे भाई के ग्रेव के पास और वहां पे बैठ के वो एकदम उदास होकर बैठा रहता है। तभी यहाँ पे बाकी सब बच्चे आते हैं जो कि उसके घर से खाना चोरी करके भाग रहे होते हैं। ये लोग यहाँ पे आते हैं, खाना रखते हैं और बोलते हैं प्लीज हमें माफ कर दीजिए, ऐसा बोल के यहाँ से लोग निकल जाते हैं। और बड़ा भाई यहाँ पे अकेले ही रहता है और वो बहुत गुस्से में होता है। तो मुझे लगा कि बड़ा भाई कुछ ना कुछ खतरनाक करने वाला है। फिर इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि कैसे हमारी ये छोटी लड़की अपने फादर से पूछती है, फादर असल में ये सब क्या हो रहा है, आप मुझे बताइए। तो उसके फादर बोलते हैं कि देखो हमारे गांव में पहले एक प्लेग होता जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मर रहे थे, तो उस प्लेग से बचने के लिए हम लोगों ने बहुत सारे रास्ते निकाले, लेकिन कोई भी रास्ता काम नहीं किया। तभी हमें दिखा कि यहाँ पे एक मिथिकल बीस्ट आया था और उसके बॉडी में से एक स्केल नीचे गिर के हम हमारे कुएं में गिर गया और उस कुएं का पानी जिसने भी पिया वो सब लोग ठीक हो गए। तो हम लोगों ने सोचा कि हमें इस मिथिकल बीस्ट को पकड़ के रखना चाहिए और इसके बॉडी से इसका खून निकाल के हमें उसको यूज करना चाहिए, इसीलिए हम लोगों ने उसे पकड़ के रखा था। ये सब सुन के हमारी लड़की कहती है कि नहीं पापा आपने बहुत गलत किया और इस तरह से तो मैंने भी शायद से उस डीमन का स्केल वाला चीज कंज्यूम किया होगा। तो ये बोलता है कि हाँ तुमने किया था। उतने में यहाँ पे आता है नंबर टू वाला बंदा और जैसे नंबर टू वाला बंदा यहाँ पे आता है उसको देख के नंबर थ्री शॉक होता है, कहता है कि भाई तुम्हारे चेहरे पे क्या हुआ है। और तभी हमें दिखाते है कि नंबर टू का चेहरे के ऊपर एक ब्लू कलर का टैटू बना होता है और उसके साथ जो उसकी पूरी गैंग होती है उन सबके ऊपर भी कोई ना कोई टैटू होता है। किसी के सर पे लाल वाला होता है, किसी के सर पे ब्लू होता है और किसी के सर पे हल्के हल्के पिंक वाले होते हैं। तो ये देख के तो मुझे इतना समझ में आ रहा है कि इन लोगों ने डेफिनेटली बहुत सारे बीस्ट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके रखा है, क्योंकि इसीलिए इनकी बॉडी पे सब टैटू आए हुए हैं। यहाँ पे ये बंदा इससे कहता है अच्छा तो तुम ये कह रहे हो कि हमारे मिथिकल बीस्ट को फायर एक्सेस पिलर ने किडनैप करके यहाँ से निकल गए, ठीक है ठीक है, तो हम लोग जाएंगे उस बंदे से वापस से अपने मिथिकल बीस्ट को लेके आएंगे। तो ये सब सुन के हमारी छोटी लड़की कहती है कि अरे अंकल अगर ऐसी बात है तो मुझे पता है कि वो फायर वाला बंदा कहाँ पे रहेगा, कि वो मेरा दोस्त है एक तरह से। तो ये बोलता है अगर ऐसी बात है तो तुम मेरे साथ चलोगी, ऐसा बोल के जैसे आसमान के पास देखता है तो इसके बॉडी के अंदर जो इसके वेन्स होते हैं उसके अंदर ग्रीन कलर का ऑरा फ्लो हो रहा होता है। तो लिटरली ये बंदा तो अभी इंसान नहीं है, इसके पास बीस्ट की ताकत आ चुकी है। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि एक अनप्रॉमिस्ड लैंड के अंदर बहुत सारे बीस्ट बैठे होते हैं और गुस्से में रहते हैं। वो लोग कहते हैं कि इन लोगों ने हमारे चिड़िया वाले बंदे को मार दिया और जो इनकी बीस्ट क्वीन होती है वो कहती है कि मैं हूं द बीस्ट ऑफ इंसैनिटी। और इसके पास वो चिड़िया वाले बंदे की छोटी सी चिड़िया आती है और उसको वो क्रोसिन का गोली देती है और कहती है कि देखो ऐसी ऐसी बात है। फिर यहाँ पे होता है बीस्ट ऑफ ग्रीड और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बीस्ट होते हैं। ये लोग कहते हैं कि अगर ऐसी बात है, अगर इंसानों ने हमारे मिथिकल बीस्ट को पकड़ के रखा है तो हम लोग उनके ऊपर एक ऑल आउट वॉर करेंगे और हमारे सारे के सारे मिथिकल बीस्ट को जिंदा करके लेके आएंगे और इनका सारा का सारा सील भी तोड़ देंगे। ये सब कह के ये फीमेल बीस्ट एकदम से गुस्से में आती है और ये सुन के बाकी सारे के सारे यहाँ के बीस्ट लोग खुश होते हैं, कहते हैं कि हाँ हम लोग इंसानों को मारेंगे। और तभी ये लोग द बीस्ट पिलर को एक्टिवेट करता है और जो भाई ये एक्टिवेशन का एनिमेशन होता है इसके ऊपर धड़ाधड़ गोल्डन कलर में लाइन लिख के आता है और बहुत मस्त सीन होता है ये वाला। और उसके बाद हवा में एक ऑरा निकलता है और यहाँ पे आसपास बीस्ट की एनर्जी फ्लो होना स्टार्ट होती है। और ये चीज हमारे पांच के पांचों एलिमेंटल को भी मालूम पड़ती है। और तभी हमें दिखाते हैं कि जो मेटल वाला एलिमेंट का बंदा होता है वो अपने सारे के सारे स्वॉर्ड्स को लेकर रेडी होता है एकदम से लड़ने के लिए। मीनवाइल यहाँ पे दूसरी बंदी होती है जो कि होता है हमारा अर्थ वाला, फिर होता है विंड वाला। ये सब के सब लोगों के पास एक एक करके एनर्जी पहुंच रही होती है। ये लोग रेडी होते हैं अपने एपिक बैटल के लिए और हर एक बंदा यहाँ पे रेडी होता है। यहाँ पे हम, हमारी वाटर वाली गर्ल भी होती है उनके मेन फाइट के लिए रेडी। मीनवाइल फायर बॉय को भी ये सब मालूम पड़ता है और वो कहता है कि अब मुझे लगता है प्रॉपर फाइट स्टार्ट होने वाली है। तभी हमें दिखाते हैं कि हमारे मेन मेन एनिमीज कौन है। यहाँ पे ये तीन मेजर बीस्ट होते हैं और इनके बीच में होती है हमारी ये रेड और पर्पल आंख वाली बीस्ट क्वीन। ये इनसे कहते हैं कि तुम्हें इन्हें मारना ही पड़ेगा और अब एक ऑल आउट वॉर होने वाला है। तो अगर आप लोग को ऑल आउट वॉर मिस नहीं करना तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऑल आउट वॉर को मैं बहुत जल्दी कवर करने वाला हूँ। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि जो हमारी बतख होती है वो पानी में बह बह के एक जगह पहुंचते हुए कहती है मैं यहाँ पे कैसे आ गया, सब कुछ ठीक है ना। तो बाय द वे अगर वीडियो मजा आए तो वीडियो को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये वाला वीडियो कैसा लगा। वेल आज से मेरे तरफ से बस इतना ही। मेरा नाम है sasbekt और मैं सबसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।